दोस्तों, हमारे YouTube channel the Pharma medicine में। दोस्तों, आज हम आपको डायबिटीज़ की बेस्ट मेडिकेशंस जिसको बोलते हैं Sitagliptin प्लस Metformin के साथ में एक कॉम्बिनेशन में यूज की जाने वाली मेडिकेशंस है, जिसको Stalix M fifty plus five hundred के साथ हम आज रिव्यू करेंगे और इसकी सारी इन्फॉर्मेशन अपने यूट्यूब चैनल पे देंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। दोस्तों, ये जो मेडिकेशंस है वो किन इंडिकेशंस के में यूज की जाती है, तो पहला जो उपयोग इसका है उसको ऐसे पेशेंट्स जिनको शुगर या डायबिटीज़ या मधुमेह या चीनी रोग की प्रॉब्लम्स हुई होती है तो उन पेशेंट्स के लिए Stalix M fifty plus five hundred का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, ये जो है प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशंस है। आप अपने डॉक्टर के हिसाब से या अपने डॉक्टर के suggestion पे या उनके मेडिकेशंस के हिसाब से ही इस दवा का उपयोग करें। दूसरी चीज़ें, ऐसे पेशेंट्स जिनको शुगर तो हुआ होता है लेकिन उनका शुगर जो है कंट्रोल नहीं हो रहा है, फास्टिंग, पीपी और H P one C level भी उनका बढ़ा होता है, जो कि लास्ट पिछले तीन महीने का रेशियो बताता है, अगर वो भी बढ़ा है तो उसके लिए भी ये कारगर मेडिकेशंस हैं। आपको अगर वहाँ पे भी यूज कर रहे होते हैं तो उसमें भी आपको आ, वो लेवल मेंटेन करके काम करता है, आप शुगर को मेंटेन करता है, आपके H B one C level को भी मेंटेन करता है। दोस्तों, आज हम इस दोनों मेडिकेशंस के क्लास ऑफ फैमिली और उसका यूज बताएंगे। तो दोस्तों, Sitagliptin जो है वो आपका ओरल एंटी डायबिटिक मेडिकेशंस है, जो कि डायबिटीज़ के लिए यूज की जाती है। उसमें एक क्लास ऑफ फैमिली होती है जिसको बोलते हैं D P P four inhibitors, तो डाईपेप्टाइल डाईपेप्टिडेज इनहिबिटर्स बोलते हैं। तो Sitagliptin का जो जो मेन काम होता है, जो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है, वो ये करता है कि यह इंसुलिन सिक्रेशन को स्टिमुलेट कर देता है, जिसको उत्तेजित कर देता है, जिससे हमारे शरीर में इंसुलिन की मात्रा बढ़ जाती है और ग्लूकागन स्राव को रोकता है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में शुगर को मेंटेन करके ये काम करता है। दूसरी मेडिकेशन है Metformin. तो दोस्तों, Metformin के बारे में अगर हम आपको बताएं तो Metformin आपकी फर्स्ट क्लास ऑफ थेरेपी है। अगर आपको शुगर हुआ है तो डॉक्टर किसी भी मेडिकेशंस को ना लिखने से पहले आपको Metformin ज़रूर लिखता है। तो ये फर्स्ट लाइन थेरेपी के लिए भी यूज की जाने वाली मेडिकेशंस है। दोस्तों, Metformin भी ओरल एंटी डायबिटिक मेडिकेशन के अंदर में एक क्लास फैमिली आती है जिसको बोलते हैं बिगुआनाइड्स, उसमें यूज की जाने वाली मेडिकेशंस है। Metformin अलग अलग स्ट्रेंथ में आती है, 250 से स्टार्ट होती है, 250 एम जी, पाँच सौ एम जी और 850 एम जी और 1000 एम जी के हिसाब से ये आपको मार्केट में अवेलेबल है, आप वहाँ से इसको परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों, Stalix M जो है 50 प्लस 500 में आपका Sitagliptin 50 एम जी में है और Metformin जो है वो 500 एम जी के साथ में है। इसमें और भी स्ट्रेंथ आती है जिसमें आपको Sitagliptin hundred M G plus metformin जो है फाइव हंड्रेड वन थाउजेंड में भी आपको मिलती है। तो अगर आपको डॉक्टर ने Stalix M fifty plus five hundred लिखा है तो इसके हिसाब से आप इसी मेडिकेशंस को यूज करिए। दोस्तों, अगर इसके Sitagliptin के बात करते हैं कि Sitagliptin कहाँ पे वर्क करता है, तो दोस्तों Sitagliptin जो है पेंक्रियाज द्वारा उत्सर्जित इंसुलिन की मात्रा को इंक्रीज करता है ताकि जो हमारा ब्लड ग्लूकोज लेवल हो वो कम हो सके, हमारे शरीर में ब्लड ग्लूकोज लेवल के स्तर को कम करे, जिसकी वजह से आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल मेंटेन रहे और एक रेशियो में रहे, जो कि एक नॉर्मल रेशियो होता है हमारे बॉडी में, उस हिसाब से ही इसका उपयोग किया जाता है इस दवा का। दोस्तों, इसके मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर आते हैं तो दोस्तों ये टोरेंट फार्मास्यूटिकल द्वारा मैन्युफैक्चर्ड करके बनाई गई मेडिकेशंस है, जो कि डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे इजीली अवेलेबल है और आप अपने नियर बाय मेडिकल स्टोर से इसको परचेस कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। बेस्ट मेडिकेशंस हैं और हाल ही में पेटेंट ऑफ होने की वजह से मार्केट में अवेलेबल भी है और चीप प्राइस पे भी इसका costing जो है वो सस्ते प्राइस पे है, तो आप वहाँ से भी इसको खरीद सकते हैं और इसका जो आपके बॉडी पे इम्पैक्ट है वो बहुत ही बेनिफिशियल है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट्स के ऊपर आते हैं तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स में थोड़ी सी ये आता है कि इसमें हाइपोग्लाइसीमिया के चांसेस अलग होते हैं अगर आप अलॉन्ग विथ इंसुलिन ले रहे होते हैं या आपका सल्फोनाइल यूरिया रिसेप्टर्स के साथ में ले रहे होते हैं या अदर मेडिकेशंस के साथ में यूरिया। अगर इंसुलिन के साथ में लेते हैं तो आपको हाइपोग्लाइसीमिया के चांसेस होता है। हाइपोग्लाइसीमिया क्या होता है कि आपका जो इंसुलिन, आपके जो शरीर में ग्लूकोज का लेवल होता है वो थोड़ा सा कम हो जाता है, जिसकी वजह से थोड़ा से कॉम्प्लिकेशंस आपके बॉडी में आ सकते हैं, तो उसको हाइपोग्लाइसीमिया बोलते हैं। थोड़ी सी बेचैनी हो सकती है बॉडी में, आपको थोड़े से थकावट लग सकती है, सिर दर्द ये सब हो सकता है, थोड़ा सा आपको नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। ये सब इस मेडिकेशंस के साथ में हैं। अगर आप इस मेडिकेशंस को बंद कर देते हैं तो वो कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स इसके साथ में दूर हो जाते हैं। दोस्तों, ये कार्डियो सेफ मेडिकेशंस भी है। ऐसे पेशेंट्स जिनको कार्डियो की प्रॉब्लम है तो वो वहाँ से भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि कार्डियो सेफ है, रीनल सेफ है। ये रीनल प्रॉब्लम जिन पेशेंट्स को भी होती है वहाँ पे अगर भी Sitagliptin यूज़ करते हैं तो वहाँ पे भी इस दवा को उपयोग किया जा सकता है, क्योंकि ये रीनल सेफ भी है, कार्डियो सेफ मेडिकेशंस है। दोस्तों, Sitagliptin जो है वो आपकी बेस्ट मेडिकेशंस है। अभी इसका न्यूली पेटेंट ऑफ होने की वजह से मार्केट में ईजिली अवेलेबल है। तो दोस्तों, ये जो है आपके ग्लूकोज के मात्रा को बढ़ने नहीं देता है, आपके बॉडी में जो ग्लूकोज लेवल बढ़ा होता है उसको कम करता है, उसके स्तर को मेंटेन करके काम करती है और इसके dosing के ऊपर आते हैं, इसकी डोज कैसे आपको करना है तो Sitagliptin की dosing के ऊपर आते हैं तो इसमें आपके अपने डॉक्टर के हिसाब से इसकी dosing जो है ओडी या बीडी हो सकती है आफ्टर मील, मतलब कि आपको दिन में एक बार या दो बार इसका उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि आपका डॉक्टर जो है वो आपको सजेस्ट करे, जैसे भी डॉक्टर आपको सजेस्ट करता है वो उसके हिसाब से आपको ओडी या बीडी dosing आप इसका उपयोग कर सकते हैं। ओडी बीडी मतलब क्या होता है, दिन में एक बार, बीडी मतलब होता है दिन में दो बार। तो आप उसी हिसाब से आपको दिन में एक बार या दो बार इस मेडिकेशंस को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस, इस चैनल को प्यार देना ना भूलें। Thank you so much for watching our video. Thank you so much.